사़ में अपने ऑफिस से निकल गया अभी और अब बाकी का सस्पेंस है वहीं जाके सस्पेंस open करेंगे खोलेंगे तो बैया है हानन बैया हालो यह आद रहा है थाइम लिका रहा है अब ड्राइब कर रहे हैं अभी डिस्टरब नहीं करते हैं झाल झाल हम पहुंच चुक है अपनी डेस्टिनेशन से गाड़ी से उतर गए है तो आपको मैं यह बताना चाहरा था हम आए कहां पर है हैं आज क्रिकेट खेलने नी मैं देखने आया हूँ भाइया खेलेंगे भाइया आगे चल रहे हैं और यह प्लेन जा रहा है इंडियान एयर फॉर्स का नेयरबाइ एंडन एयर फॉर्स है हम है अभी करण्ड लोकेशन हमारी द्राजनगर है है तोड़ा साउंड और अरहा होगा है कहां गया वह जा रहा तो है तो मेरा ही फ़र्स्ट व्लोग है मतलब हमारे फ़र्स्ट व्लोग है तो समझ नहीं आ क्या बनाए किस टोपिक पर बनाए तो भाईया ने सजेस्ट करा भाईया पीछे देखो एक वारी भाईया ने के बनाते हैं पहला व्लोग क्रिकेट पर बना लेते हैं और यहां पर भी मैच दूसरी टीम का अभी ग्राउंड खाली नहीं हुआ है बट हम थोड़ा सा हम जल्द जल्दी आगे हैं तीम भी पहुंची जाएगी याने का मोटीव है यह ने बताया तो जल्दी जाके प्रैक्टिस करते हैं पहले इसलिए जीरो पे एक बार जीरो पे आउट हो गेते और यहां पर यह लोग भी रिकॉर्डिंग चल रहे हैं लोग इनके कैमरे लगे हुए है अगर तो आप बैटिंग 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 फेवरेट है और भाइया की बोलिंग फेवरेट है हाला कि फर्स्ट बोल पर कोई 6 भी लगा देता है कभी कावार इनकी बोलते हैं कोउगें बीचा संदी और भिया अगर आपको फर्स्ट बार्स मंज अगर अगर आपको फॉस्ट उपनिंग पर बेजा जाए तो आप क्या करोंते दिलम जैसे तो अंगर हम जीदेंग्ले बाइच मैंद्द देखला हो तो बैटिंग करेंगे मतल यही बस जिएक बोलिंग अकेली बोलिंग करा देंगे अगर टोस आर गए तो अभी यहां पे ओल्रेडी मैच चल रहा है तो बहुत ने डिसाइड करा है कि पहले प्रैक्टिस कर लेने थोड़ी सी और यह प्रैक्टिस करने स्टार्ट यहीं पर इस टंब अगेरा भी लगाओगा आप ऐसी प्रैक्टि यहां बहिया थोड़ी सी प्रैक्टिस करा रहे हैं बोलिंग की कि प्रैक्टिस करने प्रैक्टिस करेंगे इस गयर थे टीम पता नहीं कहा है हमारी भाइया टीम कब तक आएगी कुछ कुछ कहना चाहोगे टीम कब तक आएगी भाइया कह रहे हैं जितनी लेटा है उतना सही है टाइम मिल रहा है प्रैक्टिस करनी है प्रैक्टिस जरूरी है दिरे दिरे टीम आने वाली होगी भाईया कहा रहे प्रैक्टिस करते रहो बस टीम आ गई है और यहां सेट अप वेट अप भी हो गया है पीछे अब भी फिर कोई डिसाइड हुआ है इस वाले ग्राउन प्रैक्टिस करने जा रहा हूं वह अंशल भाईया है उदर वाले के रहे हैं दो चार बोल मुझे भी खिलाओ सही बात है भाईया को भी खिलाओ दो चार बोल प्रैक्टिस कराओ बाई डिमांड करें एक्सक्यूस की एक्सक्यूस चलाओ भी या एपी डिलन सुलेंगे दो चलेगा तो एपी डिलन चलेगा नहीं तो कुछ नहीं चलेगा यह बाईया का फेवरेट साउंड है एक बार एक बार इस साउंड पर वीडियो बनाने के चक्कर में ना गाड़ी फसादी थी इन्हों ने घाढ रही हो पुट बोलिंग कराव तू राम भाईया से इन्हें बोलिंग बहुत अच्छे आती है रियली बोलिंग बहुत बढ़े आती है बएया को आप वो बात अलग एक इनकी बोल पर चक्के चोके तभी अससे लगते हैं ठीक से और ये भाया ये प्रैक्टिस में फिल्डिंग करा रहे हैं लोगों को देखो भाया कह रहे हैं तुम मेरी वीडियो बना अब मैं शोट लगाऊंगा और बहार ही फैकूंगा सीधी बोल बस कराली भई ये बेशती ये बाहर जानी चाहिए बोल रसी से आगया आजओ अएस था मतलब टू-फिफ्टी पे और टू-थर्टी पे सोरी टू-फिफ्टी बोल दिया ने टू-थर्टी पे मैं इस था टू-थर्टी हो गया टीम का ता बता नहीं है भी कहा हैं ग्राउंड चेंज हो चुका है यह वाला ग्राउंड नहीं है अब ने सामने वाला और अभी कुछ पता ही नहीं है क्या हो रहा है टीम नहीं आई है एसे बंदे वह साथ बार फासी और सत्तर कोडे यह कह रहे हैं बोल बोलिंग ने डालनी आ रही है जिने अब यह साथ अब दुबारा जीत चुके है हमारी टीश जीट लिया है कि अहां कोई दिक्का दőख कर नियां टोस जीत कर रहा है इसका कि बैटिंग करेंगे तो यह ओपनिंग पर जोंगे यह बैया जा रहे हैं ओपनिंग पर और कौन, बिने बया, वो रहे बिने बया, ये, रेड़ी हो रहे हैं, अपनिंग के लिए, और बाकि सब भी, बया जाएंगे थरड, और भैया, आप तो सिर्फ बोलिंग ही कराओ होगे ना बैटिंग वैटिंग नहीं करेंगे आज और आज बोलिंग आज बोलिंग से भी अटा दिया है तो अभी तक मैंने तीम के प्लेयर्स के नहीं मिलवाया आप मैं एक एकर के मिलवाता हूं सबसे तो अपना इंट्रोडक्शन दीजिए और यह निकी बाहिया और रोईद बाया यह हमारे साथ आयता है इन से आप मिल चुके है और यह बाहिया जगदीश बाया और आनन्द बाया वहाँ पे रेडियो हो रहे हैं थार्ड नमबर पर बैए जाएंगे और यह यादराम बाया और बाया इंट्रोडक्शन तो दो विश एकदाल बहिए यह जारे आप जारें बहुनिंग पर बढ़िया नमर आ गया भाइनल्य अब है जा रहे हैं बैटिंग पर यह डरेशन दम सेट करें ऑपनर और चलते हैं एक वारी पीछ वीच का बताएंगे भाईया थोड़ा सा हमें अब हरेंदर भी अब आगे अभी जिनकी बात चल दी ती मलब आप लेट आते हों चल दी थी आप नाप कि आपको कि पीजे मैं चल ले रहे हैं देखते हैं यहां पे यह चेर लीडर्स हमारे यह है मनजीत भाई और यह कह रहे हैं अंसुल भाई जो खेल रहे हैं अगर वह आउट हो गए तो मैं पेटीज गिलाओंगा यही है ना ठीक है अंसुल भाई से हम बाद में निमट लेंगे पर पेटीज पक्की है इस ओवर में वैसे भी वह आउट हो जाएंगे लग रहा उनके आसार देखें विने भाई आउट होके रागे हैं थोड़ी सी मिस कमांड्स की वज़े से और अब गए आनन्द भीया खेलने के लिए दिख रहे हूँगे आपको वहाँ पे रनिंग में कि और अन्चिल भाई भी हो गए आउट अब आ रहे हैं अंचुल भाई और अंचुल भाई एक और एक और राज खोलेंगे अगले व्लोग में के थोड़ा सा और भी कुछ सोच रखा है वो भी करेंगे पक्का पर नेक्स्ट नेक्स्ट व्लोग में इसके लिए अगले व्लोग में पुछ करते हैं झाल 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 अब जो है पस्टिनिंग कहतम हो चुकी है हमारी टीम जो बैटिंग कर दी आप फिल्डिंग कर रही है मैं देख देखिए अभी सब लोग फिल्डिंग्स पर लगए है यहां से वह एंपायर बैठा हुआ है बैठे रहता तो अब यहां से मैच कहतम होने के बाद देखते हैं देखते हैं यहां पे मैयह ल्हें करत भाई रपल जाता है रहा हशनके और की सब्सक्राइब। यहां से मैज करता होने के बाद कुछ खूथे हैं कुछ चले हैं कहीं ठाने के कौने मैं दिखम गए राजडगर में वैसे भी बहुत चीज़री के मस्त देखते है जब चाहिए अब जीट चुके हैं सब को कैसा लग रहा है को कैसा लग रहा है सबको पेटी अभी मंगवाई जाएगी पेटी चाहने चल रहे हैं पहले कैसा लग रहा है आप सबको मैज जीत के यह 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 सही था ना हारी है ना हारेंगे इस बाइया रेडियो रहे हैं ठड़नी लग रही क्या आपको जीत की गर्मी दिख रही होगी आप सोको जीत की गर्मी जीत की गर्मी तो हम आगे हैं घरब हम वहां से थोड़ा सा है ना खाने गए थे तो वहां का मैं शूट नहीं कर पाया थोड़ा सा थक गए थे इस वचे से मैं शूट नहीं कर पाया अब हम फाइनली घर आ गए है घर आने के बाद मैंने खाना वागेरा खा लिया है तो थोड़ी सी एडिटिंग भी कर ली है अब इसके बाद में ये फाइनल अब एडिट करके मैं डालता हूं यूटूब पे बाकि सस्क्राइब जरूर क करेगा और बैल आइकन जरूर देवा जीजिए रडिकलर का जो सस्क्राइब आइकन आ रहा है आपके आगे सस्क्राइब करेगा एंड सपोर्ट कीजिए गाईज पहली वीडियो है बाकि आपके लिए हमेशा कुछ ना कुछ नया करते रहेंगे और I hope you guys आपको ये व्लोग बहुत अच्छा लगेगा और बताईएगा कमेंट में जरूर के व्लोग कैसा लगा तो बाबाई गाईज टेक केर